नमस्कार, मैं डॉक्टर स्वाति मिश्रा आज rpsc assistant professorship exam sociology जो अभी हाल में ही हुआ है, दो दिन पहले हुआ है, और सभी मेरे सब्सक्राइबर जिन्होंने rpsc sociology assistant professorship का एग्ज़ाम अटेम्प्ट किया है उन सभी के लगातार मैसेज आ रहे हैं कि मैम जो आपने इंडियन जो न्यू थिंकर्स पे आपने काम किया है उस पर डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन आया है, क्या आप पैनल में थी क्या? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, मैं कोई किसी भी पैनल में नहीं थी, मैं एग्ज़ाम पेपर सेटिंग के पैनल में <laughs> नहीं थी। वो बस एक तजुर्बा था मेरा कि मैं इस इस आस्पेक्ट पे काम करूँ तो शायद क्वेश्चन आ सकते हैं, और वो एक्सपीरियंस काम आया और वैसे पेपर आए। तो आप सभी को भी thank you इतने सारे अप्रिसिएशन के लिए, इतने सारे आपने अच्छे अच्छे फीडबैक दिए। अभी इंडिविजुअली मैंने किसी को रिप्लाई नहीं दिया है, इसलिए नहीं दे पाई हूँ कि आपका फिर तुरंत एक आने लगा नीड कि मैम आप आंसर की अपलोड करिए। तो मानिए कि मैं दो दिनों में आंसर की बनाई हूँ, मतलब कब परसों मेरे पास पेपर आया है और उसको प्रिंट करा के मैं लगातार काम पे लग गई। और रियली ये पेपर थोड़ा टफ था, मैं मानती हूँ कि पेपर टफ था। और आप जितने भी एस्पिरेंट्स हैं ना, मैं उनको ये बताना चाहूँगी कि अब sociology का ट्रेंड बिल्कुल बदल रहा है, ठीक है। क्लासिकल sociology और जो ट्रेडिशनल sociology का जो पार्ट है वो बिल्कुल आ रहा, उसमें से कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं, पर अब नए सोशियोलॉजिस्ट को, उनके कंट्रीब्यूशंस को, नए जो जो कह सकते हैं आइडियाज़ और थॉट्स आए हैं, उनको लेकर के बहुत क्वेश्चंस बन रहे हैं। तो आपके अपने नॉलेज को बहुत अपडेट करना है। और मैं भी कह रही हूँ कि एक टीचर्स की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो अपने नॉलेज को अपडेट करें। तो आ, आप लोग बेस्ट हैं हम लोग के भी नॉलेज को अपडेट करने के लिए। मैं तो बार बार कहती हूँ कि स्टूडेंट्स अगर एक्टिव नहीं होगा तो टीचर बिल्कुल भी एक्टिव नहीं होगा। तो आप लोग इतने एक्टिव हैं तो मैं भी एक्टिव हो जा रही हूँ, मैं भी पढ़ रही हूँ। देख रहे हैं आँख के नीचे कितने गड्ढे हो गए हैं, ये दो दिन डेढ़ दिन में पेपर सॉल्व करने की वजह से हुआ है, बहुत मेहनत हुई है और अभी भी पूरे पेपर नहीं सॉल्व हुए हैं, पर आप लोग इतने परेशान थे कि जितने भी क्वेश्चन सॉल्व हुए हैं और ऑलमोस्ट मैंने 120 130 क्वेश्चन सॉल्व कर दिए हैं, पर जो आज मैं वीडियो लेकर के आई हूँ वो 90 क्वेश्चंस के सोल्यूशन को लेके आए हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाता, तो इसलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं रेस्ट ऑफ द क्वेश्चंस को अपलोड करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप अपने पेपर को ओपन कर लीजिए और हो सकता है कि सेट वाइज आपके अलग-अलग हों, आपके क्वेश्चंस कहीं हों और दूसरे के क्वेश्चंस कहीं हों। तो मुझे ये मेरी स्टूडेंट ने प्रोवाइड किया है और thank you मेरे दो स्टूडेंट्स को, सुप्रिया को जो आपने मुझे पेपर प्रोवाइड किया, और अंकिता आपको भी thank you जिसने मेरा हेल्प किया इसमें, तो आप दोनों को मैं थैंक यू बोलती हूँ। और चलिए इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं और स्टार्ट करते हैं। कोई भी अगर हो सकता है कि मेरे सॉल्यूशन में भी प्रॉब्लम आए, आ, मतलब मैं नहीं कह रही हूँ कि मैंने जितना सॉल्व करके दिया वो एकदम शत प्रतिशत ठीक होगा, हो सकता है कि कुछ गलत हो जाए, पर ये मैंने पूरा ट्राई किया है कि मैं कितना कायदे से आ, मतलब मैं बहुत सही तरीके से सॉल्व करूं, तो एक दो क्वेश्चंस को छोड़ करके शायद ज़्यादा वेरी ना करें। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का ये वाला वीडियो। अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। ब्रश ज़रूरी है इसमें, बहुत ज़रूरी है। पहले एक चीज़ आप लोग को बोलना है कि ये जो इस पे हिंदी पे टिक लगा है ना, उसको कंसिडर मत करिएगा। इधर जो इंग्लिश वाला टिक है उसको कंसिडर करिएगा। उसको कंसिडर करने से ही आपको आ, सही जानकारी मिलेगी, क्योंकि ये जो पेपर मुझे मिला था उस पर ये कुछ कुछ टिक थे, तो हिंदी वाले को कंसिडर नहीं करिएगा। हिंदी मैं ले के इसलिए आई हूँ ताकि आपको उस क्वेश्चन का हिंदी भी मिल जाए। स्टार्ट करते हैं। Which among the following is not the work of Andre Beteille? इसमें पूछा जा रहा है कि आंद्रे बेतई का इनमें से कौन सा काम नहीं है। तो ऑप्शन दिया है Marxism and class analysis, caste class and power, studies in agrarian social structure और caste and race in India. तो याद रखिएगा बाकी सारे इनके काम हैं। Marx Marxism Marxism and class analysis 2007 में इनकी बुक आई है। कास्ट क्लास एंड पावर 1965 में आई है। Studies in agrarian social structure 1974 में ये बुक आई है। और जो बुक नहीं है इनकी, जो इनका कंट्रीब्यूशन नहीं है, वो है caste and race in India. Okay, next question है, who is the author of development planning and structural inequality the response of the unprivileged. ये भी मैंने मेरे वीडियो से ही क्वेश्चन आया है। इसका जो आंसर है वो है Victor S D'Souza. Okay, next, who said urbanization is an important aspect of social organization of any civilization? ये थोड़ा सा मुझे डाउट है, ये एम एस राव और विक्टर डिसूजा में से एक होगा। अभी विक्टर डिसूजा मान के चलते हैं। ओके, इसलिए ये थोड़े से डाउट में ये क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं। Who develop the concept of urbanism as a way of life? आप सभी को पता है लुइस वर्थ, लुइस बर्थ भी इनको कई लोग बोलते हैं। The book entitled Indian village 1955 में ये बुक है। ये बुक किसने लिखी है? ये बुक लिखी है एस सी दुबे ने। 1955 में ये बुक आई है। Okay, नेक्स्ट क्वेश्चन है, from the following which book is authored by Meera Kosambi. Meera Kosambi का इनमें से कौन सी किताब है? तो ये भी मैंने आपको दिया हुआ है ऑलरेडी वीडियो में। मीरा कोसाम्बी की जो बुक है वो है Bombay in transition, growth and social ecology of colonial city, 1986 में ये बुक पब्लिश होती है। ये बुक मीरा कोसाम्बी की, बाकी जो तीन बुक है वो अलग-अलग राइटर की है। जैसे है an introduction to the study of Indian history, ये डी डी कोसाम्बी की बुक है। Problem of rapid, sorry, an introduction of study of Indian history, D D Kosambi. Problem of rapid urbanisation India, ये बुलजारा का है book, J F Bulsara. And the book है अर्बनाइजेशन एंड सोशल चेंज, ये एम एस ए राव की किताब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Victor S D'Souza has analysed kinship, caste, class and religion in his city of, तो पता ही है आपको कि विक्टर डिसूजा ने कौन से सिटी का अध्ययन किया है, सिटी ऑफ चंडीगढ़। ओके, और मैं अलग से इसका थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन कर रही हूँ कि जब इन्होंने ये स्टडी, ये इन्होंने स्टडी किया तो he find that educational, occupation and income hierarchies are significantly correlated with each other. In this study, internal differentiation among different groupings has been analyzed on the basis of education, occupational prestige and income. ठीक है, तो इन, इन्होंने अपने एनालिसिस में ये सारी चीज़ों को देखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Meera Kosambi studied the urban morphology of which three colonial port cities. तो ये भी मैंने, ये जो मैंने एक वीडियो बनाया था development of urban sociology in India, उसमें ये साफ मैंने लास्ट पेज पे दिया था कि इन्होंने ये तीन, अ, कॉलोनियल पोर्ट सिटीज़ का स्टडी किया। पहला ही आंसर सही है, मद्रास, बॉम्बे एंड कलकत्ता 1988। ओके, नेक्स्ट है, who among the following is associated with tribal studies in India. तो वर्जीनियस खाका, आपको भी मैंने बताया कि वर्जीनियस खाका का ट्राइबल स्टडीज पे बहुत ज़्यादा काम है। Who, who conducted the field study of fringe village Shamirpur to the investigate the process of urbanization and social change, ये है एम एस ए राव का। ओके, एम एस ए राव का फ्रिंज स्टडी, ये 1957 में इन्होंने ये स्टडी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who among the following has written detail account of 36 tribal movements in India to which 14 were in the north east region alone. ये कि-, कुमार सुरेश सिंह का है, इसको भी मैंने दिया है 1982 में कुमार सुरेश सिंह। अब एक मैच है, मैच आपको करना है कि एक तरफ ट्राइब्स हैं और ए-, एक तरफ लोकेशंस हैं, तो कौन सी ट्राइब कहाँ पाई जाती है। जैसे नागालैंड, नागाज में, नागाज जो है वो नागालैंड में, इसी तरह से तमिलनाडु टोडा, ये दो को आप मैच कर लेंगे तो आपको पूरा मिल जाएगा, तो आंसर 1 है, मतलब नागालैंड में नागाज हैं, राजस्थान में गरासिया है और असम में गारो है एंड तमिलनाडु में टोडा है। ओके, आगे बढ़ते हैं। इसमें है इन दो, दो स्टेटमेंट हैं, पूछा है कि इन दो स्टेटमेंट में कौन सही है कौन नहीं सही है। पहले कि tribal people live, live as a scattered habitation, कि जनजातीय लोग जो हैं वो बिखरे निवास स्थानों में रहते हैं। ये बिल्कुल सही है, बिखरे निवास स्थान में रहते हैं क्योंकि इंडिया में ऑलमोस्ट हर जगह पे ट्राइबल पॉपुलेशन पाई जाती है। तो statement A is correct and the another statement, tribal society is relatively isolated when compare to other societies. जब हम इनके, इन्हें अन्य समाजों से इनकी तुलना करते हैं तो ये अलग है, तो बिल्कुल अलग है। ये अपने एथनिसिटी को लेकर के, रिलीजन को लेके, कल्चर को लेके, लैंग्वेज को लेकर के, बाकी ब-, बहुत सारे विषयों को लेकर के ये मुख्य समूह से अलग हैं। तो both A and B are correct. तो पहला आंसर होगा कि ए और बी दोनों करेक्ट है। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Which committee is not associated with tribal issues? Tribal issues से कौन सी कमिटी एसोसिएटेड नहीं है? पहला दिया है लोकुर कमिटी। लोकुर कमिटी एससी और एसटी दोनों से एसोसिएटेड है, ये 2004 में गठित हुई है। भूरिया कमिटी जो कि 2015 में गठित हुई है, it is also belong to SC and ST schedule caste and schedule tribe. Elwin committee, this is, this committee was, uh, established in 1959 and this was is this committee is also related with the scheduled caste and scheduled tribe. तो करेक्ट आंसर इज क्या है? धानुका कमेटी। ठीक है, धानुका कमेटी जो है वो एससी और एसटी से एसोसिएटेड नहीं है। ये किससे एसोसिएटेड है? Appointed to examine all current capital market regulation. तो कैपिटल मार्केट रेगुलेशन से ये एसोसिएटेड है, तो मतलब बिल्कुल अलग है धानुका कमेटी। तो आंसर जो है वो धानुका कमेटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who wrote writing caste writing gender? Writing caste writing gender पे किसने काम किया है? याद रखिएगा, दलित विमेन टेस्टिमनीज की बात हो रही है तो शर्मिला रेगे। तो आंसर क्या है? शर्मिला रेगे। नेक्स्ट, ये क्वेश्चन थोड़ा सॉल्व करने में मुझे भी दिक्कत हुई, बहुत समझना पड़ा। अगर इसको ध्यान से देखा जाए ना तो स्टिल ये जो 4 मैंने किया है ना टिक, वो बहुत परफेक्ट नहीं है, मतलब आ रहा है, इसके कोई भी ऑप्शन परफेक्ट नहीं आ रहे हैं। फिर भी अगर हम कॉकेसॉइड को आर्यन से रिलेट करें और जो ड्रेविडियन से हम बाकी चीज़ को एसोसिएट करें, तब जा करके आंसर 4 इसमें थोड़ा सा मिलता जुलता दिख रहा है कि जो कॉकेसॉइड है वो किससे कनेक्टेड है? वो कनेक्टेड है आपके फर्स्ट ऑप्शन से, आर्मेनॉइड से। मंगोलॉइड जो है वो कनेक्टेड है मंगोलॉइड कनेक्टेड है बुशमैन, हॉटेनटॉट और प्राइमरी कॉकेसॉइड रेसेस जो हैं वो इंडोनेशियन मलाय से, और निग्रोइड जो हैं वो थर्ड जो ऑप्शन है ड्रेविडियन, उनसे कनेक्टेड हैं। फोर्थ मतलब आ, मुझे समझ में आ रहा है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बुक है who wrote the book female eunuch. Female eunuch किताब किसने लिखी है? तो जर्मेन ग्रियर, जर्मेन ग्रियर ने ये किताब लिखी है 1970 में। Okay, who is the author of sex gender and society? Sex gender and society के ऑथर कौन है? तो अन्ना ओखले, ये 1972 में ये किताब आई है। Bina Agarwal is development economist known for her work on. Bina Agarwal एक डेवलपमेंट इकोनॉमिस्ट हैं, उन्हें किस लिए ज़्यादा जाना गया? तो याद रखिएगा कि विमेन प्रॉपर्टी राइट, मैंने इन पे वीडियो भी बनाया है और ये विमेन प्रॉपर्टी राइट पे बहुत ज़्यादा काम की है, बहुत ज़्यादा उस पर मैंने बहुत एक्सप्लेन किया है अच्छे से पूरा बीना अग्रवाल को। नेक्स्ट है who is the author of bargaining and gender relations within and beyond the household. Again Bina Agarwal की जब मैं आ, उनके आ, मतलब टॉपिक को पढ़ा रही थी तो मैंने बात की अगर बार्गेनिंग वर्ड आ जाता है जेंडर के साथ तो आप बीना अग्रवाल आग बंद करके लगा दीजिएगा। तो ये 1997 में ये बुक आती है इनकी। एक एसर्शन रीजन है। एसर्शन रीजन क्या होता है ये आप लोग को अच्छे से पता है क्योंकि आप एग्जाम दे चुके हैं कि दो स्टेटमेंट रहते हैं, दोनों एक स्टेटमेंट सही है और एक दूसरे से कोरिलेट कर रहे हैं या नहीं कर रहे, या दोनों स्टेटमेंट गलत हैं, ऐसे करके ये होता है। तो पहला है कि the difference between the sexes were a product of education and environment and not of nature. जो लिंग के बीच में अंतर हुआ शिक्षा और पर्यावरण का परिणाम है, प्रकृति का नहीं। और दूसरा है कि women have been socialized in such a manner as to become mother and wife first. स्त्रियों का सामाजिकरण इस प्रकार से होता है कि वे माँ और पत्नी बने। मेरे मेरे अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन जो है वो फोर सही है कि जो दोनों ही ट्रू हैं, पर दो मतलब जो रीजन है वो एसर्शन का एक्सप्लेनेशन नहीं है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which are the works of G S Ghurye. G S Ghurye का इसमें से वर्क uh, कौन सा है? तो कोड भी दिया है क्योंकि बहुत सारे हैं, तो बस ट्राइबल हेरिटेज ऑफ इंडिया पहले वाले को छोड़ के जो कि एस सी दुबे का है, बाकी रेस्ट जो है cities and civilization, culture and society, Indian sadhus, ये सारे जी एस घुरिये के वर्क हैं। तो आंसर जो है फोर सही है।
Who has edited the voluminous work People of India, ये भी मैंने पढ़ाया हुआ था। पीपल ऑफ इंडिया वर्क किसने कराया? Kumar Suresh Singh. People of India जो है वो अपने आप में एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था जिसको कुमार सुरेश सिंह के लीडरशिप में ये काम हुआ है। नेक्स्ट है, which eminent scholars are known for their contribution in the Indological textual perspective. आपको पता है इंडोलॉजिकल और टेक्सचुअल पर्सपेक्टिव पे भी मैंने सेपरेट वीडियो बनाए हुए हैं, उसमें क्लियर है कि G S Ghurye and Louis Dumont दोनों ही इंडोलॉजिकल एंड, uh, uh, वो टेक्सचुअल पर्सपेक्टिव के सपोर्टर रहे हैं एंड फॉलोवर रहे हैं। ओके, नेक्स्ट है, which, uh, one of the following Indian sociologist used the structural functional perspective for his studies. तो M N Srinivas, M N Srinivas structural functional perspective के फॉलोवर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि N K Bose discuss the nature of the tribal community of which state based on ethnographic data. इसमें कहा गया कि एन के बोस ने नृजातीय अध्ययन सामग्री के आधार पर किस राज्य के आदिवासी समुदाय की प्रकृति के संबंध में चर्चा की है। तो याद रखिएगा उड़ीसा, इन्होंने उड़ीसा में जाकर के स्टडी किया। उड़ीसा एंड छोटा नागपुर में जुआंग्स हैं ट्राइब्स, वहां पर जाकर के इन्होंने स्टडी किया। और एन के बोस की जो पर्सपेक्टिव है वो आपको पता ही है, सिविलाइजेशन पर्सपेक्टिव, सभ्यतावादी परिप्रेक्ष्य। नेक्स्ट है, who author the book, uh, authored the book Tribal Life in India. Tribal Life in India किसकी बुक है? अगेन एन के बोस की बुक है, ये 1971 में आई है बुक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि M N Srinivas is known for his work. M N Srinivas को इनमें से किन काम के लिए जाना जाता है? तो एम एन श्रीनिवास ने caste and caste and caste system पे काम किया, सोशल स्ट्रेटिफिकेशन पे काम किया, वेस्टर्नाइजेशन पे काम किया, डोमिनेंट कास्ट पे काम किया, संस्कृताइजेशन पे काम किया। पर इसमें जो जो चीज़ें दी है ना, तो उनमें से सिर्फ डोमिनेंट कास्ट मैच कर रहा है, सेकुलराइजेशन पे नहीं, कंपैरिजन ऑफ सिविलाइजेशन पे नहीं, पाथ ऑफ डेवलपमेंट पे नहीं। तो आंसर मेरे ख्याल से है only A, dominant caste. Okay, next आगे बढ़ते हैं। अ, इसमें है कि, उम, Surjit Sinha work was mainly based on. Surjit Sinha का काम किस पे किस पे बेस्ड है? तो याद रखिएगा ऊपर वाले को छोड़ के, फर्स्ट ऑप्शन छोड़ के sociology ऑफ डेमोग्राफी, इस पे सुरजीत सिन्हा का काम नहीं है। उनका काम है, अ, ट्राइब कास्ट कॉन्टिनम पे, ट्राइबल मूवमेंट्स पे एंड फील्ड स्टडीज पे। साथ में मैं एक्स्ट्रा दी हूँ कि sociology ऑफ रिलीजन पे सुरजीत सिन्हा का काम है। तो बाकी जो ऑप्शन देख उसको देखते हुए आंसर सी दिख रहा है, B, C and D. Okay, next question है, who among the following believe that tribes should have cultural autonomy. किसने ये माना कि ट्राइब्स जो हैं, जनजातियों को सांस्कृतिक स्वायत्तता होनी चाहिए? तो ये अगेन एग्जाम आंसर है सुरजीत सिन्हा।
नेक्स्ट है which of the following tribe is studied by S L Doshi. अभी एस एल दोषी लास्ट मैंने वीडियो दिया है, एस एल दोषी किस ट्राइब का स्टडी किए हैं, तो वो भील जनजातियों का स्टडी किए हैं, मैंने उसमें बताया हुआ है। Which anthropologist try to present a single framework involving approaches of ethnographers, Indologists and historian? Again the answer is N K Bose, कि, बोस, सॉरी। किस सामाजिक मानवशास्त्री ने नृवंश विज्ञान शास्त्री, भारत विद्या और इति-, इतिहासकारों के दृष्टिकोण को सम्मिलित करते हुए एकल रूपरेखा प्रस्तुत की? तो एन के बो-, बोस ने। And he was of the opinion, इन्होंने क्या माना, क्या ओपिनियन दिया कि in order to understand Hindu civilization and anthropologist should go beyond the applied aspects. Okay. <clears throat> Next है, अगेन मैच है, आपको पता चल जाएगा। संस्कृताइजेशन कंसेप्ट है एम एन श्रीनिवास का, प्योर एंड इम्प्योर कंसेप्ट है लुइस ड्यूमोंट का। The structure of Hindu society जो है वो है डीपी, सॉरी एन के बोस का, एंड डायलेक्टिक्स जो है वो डीपी मुखर्जी का है। तो इस अकॉर्डिंग आंसर टू जो है, टू वो करेक्ट है। To which school of thought Louis Dumont belong? To Louis Dumont Indological school of thought पे, अ, बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट है which perspective is based on the assumptions that Indian society is unique and the Indian social institution can be better studied through the text. ये है इंडोलॉजिकल। ओके, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है which Indian sociologist was against the positivism of Western social sciences? तो आंसर मेरे ख्याल से डीपी मुखर्जी हैं। डीपी मुखर्जी, अ, पे एक पेपर है इसमें, ज-, एक पेपर है जो कि पेपर पब्लिश्ड है, किया गया है अंजन चक्रवर्ती द्वारा 2015 में। उसमें the sociological imagination of DP Mukherjee beyond hermeneutics and positivism, ये देख करके लगता है कि आंसर, अ, डीपी मुखर्जी है। Which Indian sociologist preferred to call himself Marxologist rather than Marxist? Again, D.P. Mukherjee. Who is the proponent of socio-cultural marginality in Indian social slums? तो Victor S. D'Souza. Victor S. D'Souza ने socio-cultural marginality पे, इस पे भी मैंने वीडियो पूरा दिया हुआ है, उस पे इनका काम है। Who has contributed to the field of Dalit feminism among the following? Sharmila Rege. Indological perspective does not include empirical studies. मैंने इंडोलॉजिकल पर्सपेक्टिव पे भी काम किया, उसमें साफ है कि इंपीरिकल स्टडीज पे काम नहीं करता है, प्राचीन ग्रंथों पे करता है, धार्मिक पांडुलिपि पे करता है, महाकाव्य पे करता है, इंपीरिकल स्टडीज नहीं करता है।
Next question, the doctoral thesis of doctor Ambedkar was, doctor Ambedkar ने जिस पे पीएचडी की वो थीसिस का क्या क्या नाम था? The problem of the rupee. Okay, याद रखिएगा, फर्स्ट है 1923 में ये आया है, awarded from the University of London. University of London से उन्होंने पीएचडी की उपाधि ली थी। नेक्स्ट है caste in holistic and hierarchical, whose statement is this? ये किसका स्टेटमेंट है? जाति समग्रवादी और संस्तरणात्मक है, ये है स्टेटमेंट लुइस ड्यूमोंट का। ओके, नेक्स्ट है who among the following sociologists describe the relationship of, uh, usurers and peasants in terms of hegemony? किस समाजशास्त्री ने सूदखोर और किसानों के संबंध को आधिपत्य के संदर्भ में देखा है? तो डेविड हार्डीमैन, याद रखिएगा डेविड हार्डीमैन की बुक का नाम ही है feeding the Baniya, peasants and usurers in West India. Okay, next है which study method did, uh, S C Dubey opt for the study of Shamirpet? यह है स्ट्रक्चरल फंक्शनलिस्ट। नेक्स्ट है Meera Kosambi studied the ethnic structure and linguistic group of which of the following metropolitans? तो बॉम्बे, बुक का नाम है बॉम्बे इन ट्रांजिशन। नेक्स्ट है which of the following elements of post modernity is not mentioned by Jim McGugan? Jim McGugan को ढूंढने में बहुत मेहनत हुई, इसमें बहुत ज़्यादा काम नहीं हुआ है। समझने पे, सारी चीज़ों को एनालिसिस करने पे समझ में आया कि it forms a global society, इसकी बात नहीं करते, क्योंकि जितने भी पोस्ट मॉडर्निस्ट है ना वो ग्लोबल सोसाइटी की तो बात ही नहीं करते हैं, वो ये बात करते हैं कि विखंडन की बात करते हैं, और विखंडन के क्रम में वो जो छोटी-छोटी संस्कृतियां होती हैं उसके अध्ययन अध्यापन पे बात करते हैं, वो ग्लोबल सोसाइटी पे बात नहीं करते हैं। तो हो सकता है कि जिम मैकगुगैन का इन्होंने इसी पॉइंट को टच नहीं किया हो, तो अभी हो सकता है आंसर कुछ और भी हो, पर जैसा मेरा अंडरस्टैंडिंग है मैकगुगेन आंसर में ये सी वाला मुझे लग रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which sociologist has introduced the concept of symbolic exchange in postmodern analysis? तो Jean Baudrillard. Which of the following is not a feature of postmodernism? Postmodernism का फीचर्स क्या नहीं लगता है? तो यही वाला मुझे नहीं लग रहा था कि post modernity advocates meta stories, meta languages and meta theories. महान वृत्तांत, महान भाषा और महान सिद्धांत का पक्षधर नहीं है, ये खंडन करता है। Okay, in which of the book did George Ritzer discuss post modernity, post modernism and post modern social theory? किस किताब में जॉन रिट्जर ये सब करते हैं? तो बाकी चीज तलाशने से लगा जो पहली किताब है मॉडर्निटी एंड पोस्ट मॉडर्निटी, ये गेरार्ड डेलेंथे का है। ओके, नेक्स्ट जो किताब है द पोस्ट मॉडर्न कंडीशंस, ये फ्रैंकोइस लियोटार्ड का है। ठीक है, जो चौथी किताब है Post modernism a very short introduction, ये क्रिस्टोफर बटलर का है। तो जो आंसर थ्री है इंट्रोड्यूसिंग पोस्ट मॉडर्निज्म, ये वाला आंसर लग रहा है मुझे। Okay, next, among the post-structuralists who has focused on the linkage between the knowledge and power, uh, Foucault, ये फ्रेंच फिलोसोफर थे। Who among the following has defined sociological theory as logically interconnected sets of propositions from which empirical uniformities can be derived? ये आर के मर्टन का पूरा पूरा ये डेफिनेशन ही उठा के दे दिया गया है उनकी किताब social theory and social structure से। नेक्स्ट है which of the following is not the problem associated with structural functionalism according to Jeffrey Alexander. Jeffrey Alexander का जब आप देखेंगे तो इंटीग्रेशन उसमें नहीं रहेगा, बाकी चीजें हैं। Which social scientist has discussed language game in the theory of postmodernism? Postmodernism में लैंग्वेज गेम की कौन बात करता है तो लियो टार्ट करते हैं। और मेन लैंग्वेज गेम का कॉन्सेप्ट जो दिया है वो लुडविग विड विटगेंस्टीन ने दिया है, पर उसको इसमें पोस्ट मॉडर्न मॉडर्निज्म में लियोटार्ड ने लाया है। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं who has discussed the model of agile. Agile model किसने दिया है तो ये टॉलकट पार्सन्स ने दिया है, ये आप सभी को पता है, ये अमेरिकन सोशियोलॉजिस्ट है 1950 में। Okay, Jeffrey Alexander works are, Jeffrey Alexander का वर्क्स क्या क्या है तो इसमें है A B and C. Neo functionalism इनका वर्क है, 1985 में आया है। थियोरेटिकल लॉजिक ऑन sociology जो कि 2014 में आया है। नियो फंक्शनलिज्म एंड बियॉन्ड भी इनका काम है एंड आफ्टर भी काम है, नियो फंक्शनलिज्म एंड आफ्टर ये भी इनका काम है। जब डिफ्रेंसिएशन ऑफ सोसाइटी जो है वो लोहमैन की आ, का वर्क दिखाई दे रहा है, तो आप आंसर थ्री पे जा सकते हैं। ओके, थ्री है ये, थ्री। नेक्स्ट है dash theory focuses on the competition between the groups with the society over limited resources. Conflict theory, ये सीधा सीधा एकदम आया, कंफ्लिक्ट पे टिक लगा रही हूँ। Okay, who among the following is not a functionalist, तो एरविन गॉफमैन है क्योंकि ये सिंबॉलिक इंटरैक्टिज्म वाले हैं। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> Who among the following criticized Marxian theory as a monocausal explanation for a multi-causal world? ये मैक्स वेबर है, ये आंसर साफ है एकदम। Who has focused on mode of production, means of production and relation of production in the economic sphere? Karl Marx. इसी पे मैं काम भी कर रही हूँ, इसी पे मैं वीडियो भी दूंगी आगे चल करके, मोड ऑफ प्रोडक्शन और प्रोडक्शन और मीन्स ऑफ प्रोडक्शन क्या है। Okay, which of the following work is not related with Althusser? Althusser की इसमें से कौन सा काम नहीं है? तो अल्थूजर का जो काम दिख रहा है वो पहला ही नहीं है, थ्योरी एंड प्रैक्टिस। बाकी फॉर मार्क्स जो है वो 1969 में अल्थूजर का काम है, रीडिंग कैपिटल 1965 में अल्थूजर का काम है, and Lenin and Lenin and philosophy and other essays 1968 में, ये भी अल्थूजर का काम है। हैबरमास ये लिखते हैं थ्योरी एंड प्रैक्टिस, ये हैबरमास की बुक है, ठीक है। Which sociologist assessed Marxism from the linguistic point of view and also denied Marx economic determinism? ये ग्रामसी का काम है। Who suggested that conflict has a functional importance in society? ये लेविस कोजर है। फंक्शनलिज्म को हमेशा पॉजिटिव देखते हैं और कंफ्लिक्ट को, sorry. Which of the following approaches mainly focuses on the consciousness and inter, uh, subjectivity? ये है फिनोमिनोलॉजी। नेक्स्ट है who is the author of book Ideas Introduction to Pure Phenomenology? ये हुसर्ल्स की बुक है, जर्मन फिलोसफर है, 1913 में इनकी ये बुक आई है। According to Ritzer, accounting is the process by which people offers accounts in order to make sense of the world. This statement reflects which of the following perspective? Ethnomethodology. Okay. Uh, 67 question, who has given the concept of rational theory of communication? Habermas. Next, which thinker used post-structuralist approach in his book uh, Genealogy of Power? ये किसकी बुक है? तो M Foucault. Okay, who has written the book The Social Constructions of Reality? Berger and Luckmann. Which theoretical perspective in sociology emphasize the interdependence of component parts of society? Structural functionalism. Which thinker put the concept of destruction while explaining the post instructions? Derrida. ठीक है, दरीदा ही डीकंस्ट्रक्शन की बात करते हैं, विखंडन की बात करते हैं। नेक्स्ट मैच है आपका George Ritzer, modern sociological theory इनकी बुक है। Jeffrey Alexander theoretical logic in sociology, Talcott Parsons the structure of social action and the D Luhmann का है रिस्क अ सोशियोलॉजिकल थ्योरी। तो आंसर जो है वो 3 है। Okay, structural functionalist describe society as complex network of interactions at a micro level. Okay, micro level पे बात करता है क्योंकि इंडिविजुअल की बात होती है इसमें। नेक्स्ट है question, which tendencies of neo-functionalism are enumerated by the Jeffrey Alexander? Jeffrey Alexander ने कौन सी कौन सी टेंडेंसीज बताई? तो उन्होंने 5 टेंडेंसीज दी है, 5 नव प्रकारवाद की प्रवृत्तियां बताई हैं, उनमें से कौन सा नहीं है पूछा जा रहा है यहाँ पर। तो मल्टी डायमेंशनल है, लेफ्ट ओरिएंटेशन है, डेमोक्रेटिक एनालिसिस है, under playing the of conflict नहीं है, मतलब संघर्ष की नजरअंदाजी। इन्होंने कहा है कि जो नियो फंक्शनलिज्म के टेंडेंसीज है वो संघर्ष की नजरअंदाजी नहीं है। उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा है कि कंफ्लिक्ट तो होता ही है, इनकॉर्पोरेट अ कंफ्लिक्ट। इन्होंने कंफ्लिक्ट को इनकॉर्पोरेट किया, न कि नज़रअंदाज किया, तो डी छोड़ दीजिए, तो मतलब ए बी एंड सी जो है ये आंसर है। और ये यहाँ जो मैंने लिखा है ना कि ये इनके, इन्होंने चौथी और पांचवी टेंडेंसी बताई है, अनसर्टेनिटी एंड इंटरेक्शनल क्रिएटिविटी, ये भी है न्यू फंक्शनलिज्म की टेंडेंसीज। नेक्स्ट 75 क्वेश्चन जो है इसमें आपको मैच करना है, तो कोजर जो है वो कंफ्लिक्ट फंक्शनलिज्म के हैं और ये टू आंसर है, और ए जो है कोजर कंफ्लिक्ट फंक्शनलिज्म के, और जो होरोविट्स हैं वो न्यू रेडी, रेडिकलिज्म के हैं, डारेंडाव जो हैं वो हैं डायलेक्टिक sociology, और हैबरमास जो हैं वो फ्रैंकफर्ट स्कूल के। तो answer is 2। Who stated neo functionalism is a tendency rather than a developed theory, तो ये है Alexander and Colamy. Okay, next है who's, uh, who among the following were the intellectual found, uh, founder head of conflict theory, तो कार्ल मार्क्स, और अगर वेबर होते तो कार्ल मार्क्स और वेबर दोनों का नाम आप देते, यहाँ पर वेबर नहीं तो सिर्फ Karl Marx. Who called himself a scientific Marxist rather than a structuralist Marxist, तो Louis Althusser. Which of these is not true about Habermas, तो हैबरमास तीनों चीज से बिलोंग करते हैं। Uh, he, uh, Habermas was neo Marxist, belong to Frankfurt school and also belong to critical school of sociology, नहीं बिलोंग करते हैं तो वो शिकागो स्कूल ऑफ थॉट से नहीं बिलोंग करते हैं, ये वाला Chicago school of thought. Next question, which of the following does not explain Kozer's theory of social conflict, तो कंफ्लिक्ट लीड्स टू डिस्ट्रक्शन, संघर्ष से विनाश होता है, वो ऐसा नहीं बोलते हैं। आगे, Who quoted words are socially constructed and socially maintained, देखिए इस पे थोड़ा सा डिबेट हुआ। आ, अब अगर कंस्ट्रक्शनिज्म ऑफ रियलिटी की बात किया जाए तो आंसर बर्जर होगा, और कभी-कभी डरखाइम भी लग रहा है, यहाँ पर अभी मैं बर्जर मान के चल रही हूँ, आंसर डरखाइम भी हो सकता है, ठीक है, <laughs> क्वेश्चन मार्क में रखिएगा। Who used the term ethnomethodology for the first time? Garfinkel. Which of the following contributed in the development of phenomenological theory? तो आंसर ए है, ए है एंड डी, मतलब, आंसर जो है वो सी है, थर्ड है, अल्फ्रेड शूट्स एंड हुसेल्स, ये दोनों ही फिनोमेनोलॉजिकल थ्योरी के डेवलपमेंट में पार्टिसिपेट किए, मतलब कंट्रीब्यूट किए हैं। Next, which among the following are key elements of ethnomethodology, तो आंसर जो है वो ए है, मतलब रिफ्लेक्सिव एक्शन एंड इंटरैक्शन और द इंडेक्स, इंडेक्सिकैलिटी ऑफ मीनिंग, ये दोनों ही एथनोमेथोडोलॉजी के एलिमेंट्स में आता है, तो आंसर जो है वो ए है। Okay, The idea that feminist goals cannot be realized without the destruction of economic inequalities is associated with ये है सोशलिस्ट फेमिनिज्म। देखिए इसको सुनिए कि लिबरल फेमिनिज्म क्या कहता है, रेडिकल फेमिनिज्म क्या कहता है और पोस्ट मॉडर्निज्म क्या कहता है इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज को लेकर के। तो liberal feminist tend to focus on unequal opportunities relating to the sexes rather than protesting against the unequal economic status of the different social group. Okay, radical feminist क्या कहता है कि the reduction of economic inequalities would be meaningless unless the power relations between the man and women were adjust. ये पावर की बात करता है, ये इकोनॉमिक इकोनॉमिक इक्वालिटी और इनइक्वालिटी की बात नहीं करता है radical feminism. Radical feminism power की बात करता है कि मेल और फीमेल को बराबर का पावर मिले। And some postmodernists strongly oppose economic inequalities. Their ideas are too diverse to associate them with any specific programs of socio-economic reform. अगर socio-economic reform की बात करें तो जो postmodernist होते हैं उनके अलग-अलग विचार आते हैं, कुछ strongly oppose करते हैं, कुछ support करते हैं, इसलिए पोस्ट मॉडर्निस्ट के साथ एक कोई जो विचार है वो जा नहीं सकते। तो आंसर यहाँ पर सोशलिस्ट फेमिनिज्म जा रहा है। Okay, Who introduced the concept of frame analysis? Frame analysis का कंसेप्ट इरविन गॉफमैन ने 1974 में अपनी बुक में ही दिया। फ्रेम एनालिसिस नाम ही इन बुक का, frame analysis, ideas of the frame to mean, और किस लिए? Uh, to mean, uh, to mean the culturally determined definitions of people to make sense of objects and events. Okay, ये पर, ये ऐसा इसलिए बनाई हूँ ताकि कभी डेफिनेशंस आ गया तो आप लिख सके। नेक्स्ट है uh, a method which involves a systematic and comprehensive study of particular community organizations group with a view to the analysis of social problems and the presentation of recommendations of its solution is case study method. Case study method है क्योंकि वो कम्युनिटी की, ग्रुप की, इंडिविजुअल के सभी की बात करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who believes that value free science is a myth though it is a desirable? Answer is Weber. Okay, next question, according to whom a theoretical mo- model is conceptualization of group of phenomena constructed by means of rationales where the ultimate purpose is to furnish, uh, terms, prepositions and relations, uh, which if valid-, validated becomes a theory. ये कुहन का है, ये पैराडाइम शिफ्ट थ्योरेटिकल मॉडल पे बात इन्होंने किया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है 90, according to Becker and, uh, Sarentox, which of the following is not the theoretical goals of social research? तो इनमें से जो सेरेन सेरेन टैकोज और बेकर्स का जो social theoretical goals of social research पे काम है, उसमें verification, solution of social problem and modification पे ये बात करते हैं, फॉल्सिफिकेशन पे कार्ल पॉपर बात करते हैं। तो जो आंसर सी होगा, कार्ल पॉपर। अभी मैं आज ये 90 क्वेश्चंस लेकर के आई हूँ, क्योंकि एक्सप्लेन करने में भी हालत ख़राब हो गई। अगर मैं मतलब इससे ज़्यादा भी मैंने सॉल्व कर लिया है, मैं धीरे धीरे सॉल्व कर भी रही हूँ, पर आज 90 क्वेश्चंस एक्सप्लेन करने में बहुत है, वीडियोस बहुत लंबे हो जाएंगे, फिर मैं भी थक जाऊंगी, आप भी थक जाएंगे। तो अपने 90 क्वेश्चंस चेक करके बताइएगा कि आपके कितने जा रहे हैं, 90 में से आपके कितने सही हो गए। आप मुझे कमेंट में ज़रूर ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि आपके, आप लोगों के कमेंट पे मैंने इतनी मेहनत की है, तो आपको भी थोड़ा सा एक कमेंट तो लिखना बनता है ना। चलिए, take care, bye bye, thank you. और अगर अच्छा पेपर गया तो पार्टी ज़रूर दीजिएगा, और सिलेक्शन हो गया तो डेफिनेट पार्टी मिलनी चाहिए मुझे, है ना। ओके, चलिए, बाय बाय, टेक केयर।